हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं Vishal Sir फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Vishal Commerce Academy में। और आज जो हम चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो है sir accounting ratio, class twelfth accountancy. और आज चैप्टर होने वाला है accounting ratio. बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत लॉजिकल चैप्टर है और इस चैप्टर को करने के बाद आपकी जो बुद्धि का विकास है वो नेक्स्ट लेवल होने वाला है sir. I am sure, I am sure कि this will happen, this will happen, surely will happen. Okay, और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि इस चैप्टर को करने के पीछे हमारे दो उद्देश्य हैं सर। पहला उद्देश्य तो ये है कि आपकी क्लास ट्वेल्थ की जो सिलेबस है वो सिलेबस का पार्ट है, तो इसलिए हमें करना ही है, चैप्टर ना एग्जाम में आने वाला है। और अगर चैप्टर के वेटेज की बात करें हम, अगर आपके फाइनल एग्जाम में जो सीबीएसई के सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग है तो सिक्स टू एट मार्क्स का ये चैप्टर आपकी वेटेज रखता है और बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। दूसरा जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है इस चैप्टर को करने का वो है प्रैक्टिकल एक्सपोजर लेना, चीज़ों को एनालाइज करना और चीज़ों को अलग एक ढंग से अलग दुनिया में ले जाकर के सोचना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को। चलिए, तो अब हम accounting ratio पढ़ने वाले हैं। ये आपकी क्लास वन है accounting ratio की, Part-1 है और इसके बाद आने वाली जो वीडियोस हैं वो पूरा चैप्टर होगा accounting ratio का और हम एक एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, एक एक ratio को बारीकी के साथ पूरा डीपली विद कंसेप्ट क्लियरिटी हम पढ़ने वाले हैं। कोई रट्टाफिकेशन नहीं होगी, कोई आपको फॉर्मूला रटवाया नहीं जाएगा, कोई फॉर्मूला रटने की आवश्यकता भी नहीं है। फॉर्मूला जो बने हैं वो विद लॉजिकल बन, लॉजिक बने हैं, तो हमें विद लॉजिक ही समझने होंगे। चलिए जी, तो accounting ratio की बात करते हैं कि accounting ratio होता क्या है। चैप्टर का नाम जैसे कि आपको आ, पता चल गया है कि हम आज पढ़ने वाले हैं accounting ratio. अब ये accounting ratio होता क्या है? देखिए, अकाउंटिंग का मतलब तो सबको पता है, हम अकाउंटिंग ही तो पढ़ रहे हैं ना, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में B com, B B A, C A, C M A, C S, कुछ भी आप कर रहे हो या आप फ्यूचर में करने वाले हो, अकाउंटिंग ही तो कर रहे हैं ना। हमें बेसिकली समझना है ये ratio का मतलब क्या होता है, ये ratio का मतलब क्या होता है। देखिए, मैं ratio का मतलब बताऊं इससे पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूं, एक इमेजिनरी फिगर लेता हूं। मैं ये कहता हूं कि एक लेट से कंपनी है ए बी सी लिमिटेड, एक कंपनी है ए बी सी लिमिटेड और इसने सेल्स की है दोस्त, इसने सेल्स की है लेट से टेन करोड़ रुपीस की। कितनी की? दस करोड़ रुपए। दस करोड़ रुपए की इसने लास्ट ईयर या लास्ट मंथ या लास्ट क्वार्टरली जो भी आप बात करें, दस करोड़ रुपए की सेल करी है। ओके, आप मुझे बताइए कंपनी कैसी चल रही है?
फटाफट से बताइए कंपनी कैसी चल रही है। आप क्या बता सकते हैं कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में, कंपनी की पॉलिसीज के बारे में, कंपनी अच्छा मैनेजमेंट एफिशिएंटली कर रही है या नहीं कर रही है, कंपनी की एफिशिएंसी बता सकते हैं क्या? आप कहेंगे सर ये तो सिंगल टर्म है ना, सेल्स 10 करोड़ है, बस ये पता है हमें, तो ये पता ही नहीं है ना कंपनी कैसा वर्क कर रही है। तो अगर ये आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इसका मतलब आप कंसेप्ट सीखने के लिए तैयार हैं। और अगर मैं इसी में एड ऑन कर दूं कि इसने इस सेल पर प्रॉफिट अर्न किया है से रुपीज टू करोड़, से रुपीज टू करोड़, और बताइए तो अब बताइए कंपनी की अर्थ, अ, अ, कंपनी की एफिशिएंसी के बारे में, कंपनी की पॉलिसीज के बारे में, कंपनी की एफिशिएंसी बताइए कि क्या वो बढ़िया कंपनी चल रही है या कैसी चल रही है। आप क्या कोई रिलेशन बता सकते हैं? सर बता तो सकते हैं। आप कहेंगे कि अगर इसकी सेल दस लाख दस करोड़ रुपए थी तो इसने प्रॉफिट अर्न किया 2 करोड़ रुपए, किया या नहीं किया? इट मींस, इट मींस इसका जो प्रॉफिट ratio है, नेट प्रॉफिट ratio 20% है ऑन सेल्स, है या नहीं है? तो अब आप पता लगा सकते हैं कि मार्केट में इसके जो कंपिटिटर्स हैं, इस कंपनी के जो कंपिटिटर्स हैं वो कितना प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, ये कितना अर्न कर पा रही है। लास्ट ईयर इसने कितना अर्न किया था, कितने परसेंटेज, इस साल इतने इसने कितना अर्न किया है, 20%। तो आप कंपैरिजन कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं ना। तो इसका सीधा सीधा सा मतलब ये निकला कि जब हमें दो डिफरेंट डिफरेंट चीजों का रिलेशन पता करना है, उनके बीच का रिलेशन पता करना है, वहां पर हम इस्तेमाल करेंगे रेशियोज का। किसका इस्तेमाल करेंगे? रेशियोज का। रेशियोज की डेफिनेशन भी यही कहती है कि आपको रिलेशन बताना है between two different different items, और ये होने वाले हैं अर्थमेटिकल बेसिस पर, यानी नंबर्स में होने वाले हैं। अर्थमेटिकल कहने का मतलब क्या है? नंबर्स में होंगे ये, ये अल्फाबेट्स में नहीं होने वाले, ये नंबर्स में होने वाले हैं रेशियोज। क्लियर? और ये फाइनेंशियल, अ, ट्रांजैक्शन को ही हम इसमें कंसीडर करेंगे, क्योंकि हम पढ़ी accounting ratio रहे हैं तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को ही हम कंसीडर करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो ratio अब आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा कि ratio क्या होता है। और relationship between two different different items, उनके हम आइटम्स की जो रिलेशनशिप है वो बताएंगे, ठीक है, रेशियोज का इस्तेमाल करके, राइट। चलिए सर, आर एन एंटोनी जो हमारे राइटर हैं, हमारे प्रोफेसर साहब हैं, वो कहते हैं क्या relationship between two figures expressed in arithmetical terms is called ratio. वही बात बोली जो अभी मैंने बताया था कि रिलेशनशिप बताएगा between two figures, two different different items, और ये होने वाले नंबर्स में अर्थमेटिकल होने वाले हैं, और इनको हम क्या बोलेंगे? Ratio. क्या बोलेंगे? Ratio. चलिए जी, ratio जो है, ratio जो है वो कितने तरीके के हो सकते हैं। We have four ways to express ratios. हमारे पास चार तरीके, चार तरीके हैं जिनसे हम रेशियोज को प्रेजेंट कर सकते हैं, ratio को एक्सप्रेस कर सकते हैं। चार तरीके हैं सर। एक होता है हमारा प्रपोर्शन। क्या होता है? प्रपोर्शन, जिसे हम प्योर ratio या फिर सिंपल ratio भी बोलते हैं। इसको हम इस तरीके से डिनोट करते हैं, जैसे टू ratio वन, इस तरीके से डिनोट करेंगे, जैसे कि टू ratio वन या फिर हम बोले थ्री ratio टू, इस तरीके से, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रपोर्शन या प्योर ratio या फिर सिंपल ratio. क्लियर? जैसे कि आपने पार्टनरशिप फर्म की अकाउंटिंग पढ़ी थी तो वहां पर आपने पार्टनर्स का ratio पढ़ा था कि उनका प्रॉफिट शेयरिंग ratio two ratio one होगा, थ्री ratio टू होगा, फाइव ratio थ्री होगा। वो क्या था? प्रपोर्शन। क्या था वो? प्रपोर्शन। तो एक तो हमारे पास ये तरीका है ratio को रिप्रेजेंट करने का in the form of proportion या in the form of pure ratio, simple ratio, whatever you can say. Okay, second one is, second one is in multiples या टाइम्स के रूप में, जैसे कि जैसे कि रेट या फिर टाइम्स के रूप में हम बोल सकते हैं। जैसे कि हम बोलें कि भाई एक्स एक प्रोडक्ट है, वो जो है वाई का डबल है, वाई का डबल है, यानी जो वाई प्रोडक्ट है अगर वो एक यूनिट है तो एक्स जो है वो दो यूनिट है, टाइम्स टू टाइम्स है, थ्री टाइम्स है। दो फाइटर हैं, उनके बीच में हम कंपैरिजन कर रहे हैं और हम उसमें से कह रहे हैं कि ये जो ये वाला है ना रेड जो जैकेट वाला पर्सन है, जो फाइटर है, रेड जैकेट जिसने पहन रखी है, ये टू टाइम्स बेटर है इस सामने वाले व्यक्ति से जिसने ब्लैक शर्ट या ब्लैक टी शर्ट पहन रखी है। समझ में आया? तो यहाँ पर कंपैरिजन बताया जाएगा टाइम्स के, गुना के रूप में, ये इतने गुना है, इतने टाइम्स है, तो ये इन टाइम्स हम रेशियोज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तीसरा जो हमारा तरीका आता है वो होता है in form of percentage. In form of percentage, percentage तो आपको पता है कि ये जो है ये आर्टिकल 20% है इसका, ये 50% है इसका। जैसे नेट प्रॉफिट 20% है सेल्स का, तो ये परसेंटेज के रूप में था। Got it? एक आता है फ्रैक्शन। क्या आता है? एक फ्रैक्शन। जैसे हम बोलते हैं ना कि आ, हमारी जो हमारे जो कॉस्ट है वो वन थर्ड है ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की, बोल सकता हूं। तो ये फ्रैक्शन के रूप में है कि जो कॉस्ट है वो वन बाई थ्री हिस्सा है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का, इसको बोलते हैं फ्रैक्शन के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पर हम चार तरीके से रेशियोज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कौन कौन सा तरीका है? The first one we have proportion, जिसे हम सिंपल ratio या फिर प्योर ratio भी बोल सकते हैं। दूसरा जो हमारे पास आता है वो होता है टाइम्स के रूप में। तीसरा आता है हमारे पास परसेंटेज के रूप में, परसेंटाइल बेसिस पर। और चौथा जो हमारे पास आता है, फोर्थ वन is In form of fraction, fraction के रूप में। गॉट इट? तो अब आपको यहां तक समझ में आ गया होगा कि ratio को रिप्रेजेंट करने के हमारे पास कितने कितने तरीके हैं। तो हमारे पास चार तरीके क्लियर हो गया, राइट। चलिए जी आगे चलते हैं। सर अब बात आती है क्लासिफिकेशन ऑफ रेशियोज की। जो हम ratio पढ़ रहे हैं वो हम ये पता चल गया है कि ratio होता क्या है, ratio की डेफिनेशन क्या है, ratio को रिप्रेजेंट करने के हमारे पास कितने तरीके हैं वो भी पता चल गए हमें। लेकिन अब बात कर लेते हैं accounting ratio की। So we have four different different accounting ratios, four categories है हमारे पास, चार कैटेगरीज है हमारे पास accounting ratios की। वो कौन कौन सी होने वाली है? पहली होती है सर, पहली होती है लिक्विड ratio. पहली क्या होती है? Liquid ratio, then solvency ratio, after that activity और टर्नओवर ratio, और उसके बाद आती है प्रॉफिटेबिलिटी ratio. चार रेशियोज है, फटाफट फटाफट मेरे साथ बोलिए। Liquidity ratio, solvency ratio, activity या टर्नओवर ratio और प्रॉफिटेबिलिटी ratio. क्लियर? चलिए सर, और अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दो, कंजूसी ना करो प्लीज, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, फ्री में है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए और आप लोगों का जो सीखना है वो रुके नहीं, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। चलिए सर लिक्विडिटी ratio की बात करते हैं। लिक्विडिटी ratio होता क्या है बेसिकली? देखिए अगर मैं लिक्विडिटी ratio को समझाऊं तो लिक्विडिटी ratio में मैं बस दो बातें आपको बताऊंगा। Liquidity ratio, liquidity ratio, we have two liquidity ratio. Liquidity ratio के अंदर हमें दो रेशियोज पढ़ने हैं। एक पढ़ना है हमें दोस्त current ratio, क्या पढ़ना है हमें? एक current ratio, और एक हमें पढ़ना है Quick ratio. क्या पढ़ना है? Quick ratio. ये current ratio क्या होता है सर और Quick ratio क्या होता है? Current ratio, अब ये current ratio क्या होता है? Current ratio का सीधा सीधा सा मतलब है जो आपकी करंट लायबिलिटीज हैं, जो आपकी करंट लायबिलिटीज हैं उनको मीट करने के लिए आपके पास पैसा है या नहीं है। भाई साहब ये देख लो, शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज को मीट करने के लिए क्या आपके पास पैसा अवेलेबल है, तो ये जो चेक करा जाएगा, ये जो रिलेशन देखा जाएगा, तो ये देखा जाएगा सर current ratio के माध्यम से। तो इसका सीधा सीधा सा मतलब ये हुआ कि लिक्विडिटी ratio का मतलब क्या हुआ कि आपको ये देखना है कि क्या आप पेमेंट कर पा रहे हैं या नहीं। तो इसको लिख सकते हैं capability of payment, capability of payment. लेकिन याद रखिएगा इन शॉर्ट टर्म, शॉर्ट ड्यूरेशन बोलो या कुछ भी बोलो। तो लिक्विडिटी ratio का मतलब है कि आपकी कैपेबिलिटी चेक की जा रही है पेमेंट करने की, और वो भी शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए। तो शॉर्ट टर्म पीरियड में शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज की आप अगर पेमेंट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, इस बात की जो हमें ratio निकालना है वो निकालते हैं हम लिक्विडिटी ratio के अंदर। और लिक्विडिटी ratio में हमारे पास दो ratio होने वाले हैं, एक होने वाला current ratio और एक होने वाला है Quick ratio. Current ratio, अब current ratio का फॉर्मूला क्या है? Current ratio का फॉर्मूला होने वाला है आपके पास करंट असेट, रटना नहीं है आपको, बेसिकली यहां पर कंसेप्ट समझना है। Current asset divided by current liabilities, ये आपका होने वाला है current ratio का फॉर्मूला। Quick ratio का फॉर्मूला, पहले फॉर्मूला समझा रहा हूं, फॉर्मूला लिख दे रहा हूं एक बार स्क्रीन पर ताकि आपको यहां पर कुछ आइडिया हो जाए, उसके बाद मैं आपको ये टर्म्स क्लियर करना चालू करूंगा। इसका फॉर्मूला होने वाला है सर आपका liquid assets divided by current liabilities. चलिए जी फटाफट से one by one, one by one हम समझना चालू करते हैं current ratio और Quick ratio का। सर ये जो current ratio लिखा है ना आपने, ये जो current ratio लिखा है, इसका बेसिकली मतलब क्या होता है, ये मतलब समझा दीजिए। Current ratio का मतलब क्या होता है? देखिए current ratio का मतलब है कि आपकी कैपेबिलिटी चेक की जा रही है, क्योंकि कैपेबिलिटी तो देख रहे हैं ना लिक्विडिटी ratio में, तो कैपेबिलिटी चेक की जा रही है शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए। शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए आपकी कैपेबिलिटी देखी जा रही है कि आपके पास क्या कैश अवेलेबल है या नहीं है, आपके पास क्या पैसा अवेलेबल है या नहीं है शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को पूरा करने के लिए। तो वहां पर क्या क्या बातें होंगी सर? जो शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन होता है ना उसे हम करंट लायबिलिटी बोलते हैं, है या नहीं है? तो करंट लायबिलिटी को मीट करने के लिए आपके पास करंट असेट है या नहीं है, इनका रिलेशन देखने के लिए आपको current ratio की जरूरत पड़ेगी। So we have taken the current asset and divided by current liabilities. Clear? तो हमारे पास करंट असेट है और करंट लायबिलिटी है, दोनों को डिवाइड करेंगे, current ratio आपके पास आ जाएगा। बात समझ में आई या नहीं आई? तो अगर बात करें current ratio की, तो ये हमें बताता है कैपेबिलिटी और किसकी, शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन के लिए। शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन को मीट करने के लिए कैपेबिलिटी है या नहीं है, राइट? क्लियर हुआ? शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशन को मीट करने के लिए आपके पास पैसा है या नहीं है, ये कौन बताएगा? Current ratio. Quick ratio की बात करें ऑन द अदर हैंड, तो ये आपको बताता है इमीडिएटली पेमेंट करना पड़ जाए या फिर within a month, within a month अगर आपको पेमेंट करना पड़ रहा है तो क्या उसके लिए आपके पास पैसा है या नहीं है ऑब्लिगेशन को मीट करने के लिए। Within month, within a month अगर ऑब्लिगेशन को मीट करना है, लायबिलिटी को पे करना है, तो क्या उसके लिए आपके पास पैसा है या नहीं है? तो ये बात कहां से पता चलेगी? Quick ratio से। कहां से पता चलेगी सर? Quick ratio से, राइट। चलिए जी, तो Quick ratio का फॉर्मूला हमने लिखा liquid asset divided by current liability, liquid asset divided by current liability. अच्छा एक बात बता दीजिए सर, ये लिक्विड एसेट क्या होती है? लिक्विड एसेट और बता दीजिए एक बार, सुनिएगा, लिक्विड एसेट क्या होती है? लिक्विड एसेट, लिक्विड असेट्स क्या होती है? ये होती है सर सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं, करंट असेट। सीए मतलब क्या है यहां पर? Current asset less inventories, inventories, और इन्वेंट्रीज में कभी भी लूज टूल्स, स्पेयर पार्ट्स वगैरह नहीं लिए जाएंगे। इन्वेंट्रीज मतलब inventories, okay, minus prepaid expenses. तो ये हमारी आ जाएगी लिक्विड एसेट। करंट लायबिलिटी तो आपको पता ही है, विद इन वन ईयर जो आपका ऑब्लिगेशन होता है उसको करंट लायबिलिटी बोलते हैं। करंट लायबिलिटी की हमें पेमेंट करनी होती है एक साल के अंदर अंदर, बारह महीने के अंदर अंदर, उसे क्या बोला जाता है? करंट लायबिलिटी। और करंट असेट भी आपको पता ही है, करंट असेट क्या होती है? जो एक साल के अंदर अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए या फिर जो एक साल के लिए आपकी असेट है उसको क्या बोलते हैं हम? करंट असेट। इसी तरीके से लिक्विड एसेट, लिक्विड एसेट कहने का मतलब है जो प्योरली जल्द से जल्द most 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 liquid asset जो होगी हमारी, जो हमारी कम से कम टाइम में कैश में कन्वर्ट हो जाए, उसे हम बोलते हैं लिक्विड असेट। सारी ही करंट असेट लिक्विड असेट होती है, लेकिन इन्वेंट्री नहीं होती है, क्योंकि इन्वेंट्री को बेचने में टाइम लगेगा यार, उसको सेल करेंगे, फिर उधार में अगर सेल कर दिया, डेटर से पैसा मांगेंगे, वो ना नुक्कड़ करेंगे, बार बार हमें डुलाएंगे, फिर जाकर के कहीं पैसा आएगा यार। कैश, कैश में कन्वर्ट होने में इन्वेंट्री को टाइम लग जाएगा, कैश में कन्वर्ट होने में इन्वेंट्री को टाइम लग जाएगा, इसलिए लिक्विड एसेट की फॉर्म में इसको नहीं रखा गया, इसको बाहर कर दिया गया। करंट एसेट में शामिल किया गया लेकिन लिक्विड एसेट में शामिल नहीं किया गया। Prepaid expense, sir prepaid expense का मतलब होता है हमने पहले ही भुगतान कर दिया, हमने पहले ही भुगतान कर दिया तो उसको अब कैश में कन्वर्ट कर पाना नामुमकिन है सर। प्रीपेड एक्सपेंस को कभी भी कैश में कन्वर्ट आप नहीं कर सकते यार, कर सकते हो क्या जनरली? अगर कर सकते हो तो कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिख करके बताओ मुझे। अगर आप कन्वर्ट कर सकते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस को तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिख करके बताना, ठीक है जी। प्रीपेड एक्सपेंस को नॉर्मली हम कन्वर्ट कैश में नहीं कर पाएंगे, राइट, क्लियर हो गया। चलिए जी, तो ये हमारे जो फॉर्मूलेज हैं वो आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। तो लिक्विडिटी ratio के अंदर हमें दो ratio पढ़ने हैं, current ratio और Quick ratio. Current ratio का फॉर्मूला होने वाला है current asset divided by current liabilities. Quick ratio का फॉर्मूला होने वाला है liquid asset divided by current liabilities. ठीक है, चलिए सर यहां तक की बात समझ में आ गई। उसके बाद एक सर इसका आइडल ratio होता है और इसका आइडल ratio होता है टू ratio वन। ये एमसीक्यू बनेगा बड़ा होकर के, याद रखिएगा। Current ratio, आइडियल ratio क्या होता है, ideal ratio of current ratio क्या होता है, टू ratio वन। क्या होता है, टू ratio वन। इसका मतलब क्या होता है अभी समझेंगे। Quick ratio का आइडियल ratio होता है सर वन ratio वन। क्या होता है, वन ratio वन। ये भी एमसीक्यू में आ सकता है। तो एमसीक्यू में यहां से आपके दो क्वेश्चन बन गए हैं, फटाफट से बताइए Current ratio का आइडियल ratio क्या है, two ratio one. Quick ratio का आइडियल ratio क्या है, वन ratio वन। मतलब क्या है सुनिए, मतलब क्या है Current ratio का मतलब है हमने रिलेशनशिप देखा between current asset and current liability. इसका मतलब यह है कि आपके पास, आपके पास उतनी करंट असेट होनी चाहिए कि आप करंट लायबिलिटी की पेमेंट कर दें और उसके बावजूद आपकी फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग रहे। बात समझ में आई या नहीं आई? सर इसको और एलेबोरेट कर दीजिए, इसको क्लियरिफाई कीजिए। Let's suppose आपकी करंट लायबिलिटी एक रुपए है तो आपकी करंट असेट होनी चाहिए दो रुपए, ताकि अगर आप करंट लायबिलिटी की एक रुपए की पेमेंट कर भी दे, after paying current liability of rupees one, आपके पास एक रुपए और बच जाए करंट असेट में। बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर। तो इससे आपकी फाइनेंशियल पोजीशन का पता चलेगा कि आपकी फाइनेंशियल पोजीशन ठीक ठाक है भाई, आप सर्वाइव कर पाओगे अपने बिजनेस को। क्लियर। Quick ratio का अगर देखें तो आइडियल ratio क्या है, वन ratio वन। और ये तो हमें विद इन अ मंथ बात करनी है। Quick ratio तो निकाला ही कैसे जाता है, with in a month obligation के लिए, तो वन ratio वन चलेगा, वन ratio वन चलेगा। आपको पेमेंट करनी है, आपके पास एक रुपए लिक्विड एसेट होनी चाहिए। इन्वेंट्री तो है ना, उसको बेच करके दोबारा पैसे आ जाएंगे, क्या दिक्कत है। विद इन अ मंथ की बात है यार, विद इन अ मंथ की बात करो। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? तो ये आपका लिक्विडिटी ratio के फॉर्मुलेज और आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए हैं। अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन की। So move on to the practical question right now. चलिए जी, illustration number one, illustration number one करने वाले हैं हम, राइट। चलिए, कहता है from the following information compute current ratio. हमें क्या कैलकुलेट करना है, Current ratio, और हमें उस पर कमेंट भी करना है। कमेंट करने में तो आप लोग एक्सपर्ट हैं ना यार, फटाफट से फटाफट से कमेंट कर दीजिए कि वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं, और वैल्यूएबल है तो वीडियो को जरूर से जरूर से लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार किस बात का इंतजार कर रहे हो भाई, फटाफट से फ्री है यार, सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक कर दो और bell icon को दबाना मत भूलना, bell icon को दबा देना जरूर से। चलिए जी, Current ratio कैलकुलेट करना और उसकी Current ratio पर हमें कमेंट भी करना है कि ये Current ratio का मतलब क्या है, कंपनी कैसी चल रही है या नहीं चलने वाली। चलिए सबसे पहले आपको दे रखा है non current investment. Sir non current investment की बात कर रहा है, ओके नॉन करंट इन्वेस्टमेंट ये तो एक साल से ज्यादा के लिए है ना, ये इन्वेस्टमेंट एक साल से ज्यादा के लिए है। नॉन करंट खुद ही बोल रहा है ना, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। हमें निकालना है Current ratio. क्या निकालना है हमें? Current ratio. चलो लिखते हैं यहां पर, लिखते हैं यहां पर हमें निकालना है Current ratio, और इसका फॉर्मूला होने वाला है current asset divided by current liability. यही तो पढ़ा था ना अभी ऊपर। Current ratio कैसे निकलेगा? Current asset divided by current liability. तो इसका मतलब हमें दो चीजें चाहिए, एक हमें करंट असेट चाहिए और एक हमें करंट लायबिलिटी चाहिए। तो अगर मेरे पास करंट असेट आ जाती है तो मेरा एक पार्ट कंप्लीट हो गया, तो मुझे करंट असेट की वैल्यू चाहिए। एक मुझे चाहिए करंट लायबिलिटीज की वैल्यू, एक मुझे क्या चाहिए? करंट लायबिलिटीज की वैल्यू। तो मेरे दो पार्ट कंप्लीट हो जाएंगे ना। अपने को Current Ratio निकालना है। Current Ratio निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है current asset divided by current liabilities. Current asset पता होनी चाहिए, करंट लायबिलिटी पता होनी चाहिए, दोनों को डिवाइड करेंगे, आंसर आपके सामने होगा। चलिए जी बात करते हैं नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। क्या करंट असेट है? नहीं है सर। क्या करंट लायबिलिटी है? सर ये तो दूर दूर तक नहीं है, ये तो अपने को पता है, असेट साफ साफ बोल रहा है ना, असेट है, इन्वेस्टमेंट असेट है, और कैसी है? नॉन करंट, तो करंट असेट तो नहीं है। तो क्या ये अपने से कोई काम है इसको? नहीं है सर, हटाओ, कंफ्यूजन के लिए दे रखा था। सेकंड करंट इन्वेस्टमेंट, हाँ सर करंट इन्वेस्टमेंट तो करंट असेट है, करंट इन्वेस्टमेंट तो करंट असेट है, करंट असेट है तो करंट असेट में लिख देते हैं, ये लो चालीस हजार रुपए, क्या दिक्कत है, ये लो आपने बोला और हमने लिख दिया, ये लो चालीस हजार रुपए करंट असेट में, आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा sir. After that after that after that ये आ गया हमारा करंट असेट में। Inventories, sir inventories current asset होती है, होती है कि नहीं होती? हाँ होती है। तो कितनी ले लूं? दो लाख अस्सी हजार करंट असेट। सर दो लाख अस्सी हजार ले लेते, लेकिन इसने यहां पर कुछ ब्रैकेट में बोल रखा है including loose tools fifty thousand. Loose loose tools का मतलब औजार। अब औजार तो क्या है कि जैसे आपका नट बोल्ट कसने के लिए जो औजार यूज होते हैं कंपनीज में, वो सब है। तो क्या वो इन्वेंट्री है? नहीं सर। तो इन्वेंट्री में याद रखिएगा, इन्वेंट्री में हमेशा इन्वेंट्री ही ली जाएगी, ना तो लूज टूल्स को शामिल करना है, ना स्पेयर पार्ट्स को शामिल करना है, ना तो लूज टूल्स को शामिल करना है और ना ही स्पेयर पार्ट्स को शामिल करना है, इसको याद रखिएगा। तो हमारे पास अगर यहां देखा जाए तो इन्वेंट्रीज दो लाख अस्सी हजार है, लेकिन पचास हजार तो उसमें क्या है? लूज टूल्स। तो it means हमारे पास दो लाख तीस हजार की ही है इन्वेंट्री जो करंट असेट में हमारे शामिल होंगी, है या नहीं है? और इन्वेंट्री तो करंट असेट में शामिल होगी ना, तो ये लो करंट असेट में प्लस कर दिया बेटा मैंने दो लाख तीस हजार रुपए। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? ये सर क्लियर है, क्लियर है सर। उसके बाद नेक्स्ट चीज क्या दे रखी है? ट्रेड रिसीवेबल, और दो चीजें दे रखी है, सन्ड्री डेटर और बिल्स रिसीवेबल, दोनों ही ट्रेड रिसीवेबल।
सन्ड्री डेटर और बिल्स रिसीवेबल दोनों ही ट्रेड रिसीवेबल है ना? हाँ जी सर है। कितना है ट्रेड रिसीवेबल टोटल की बात करें तो एक लाख अस्सी हजार हो गया। हो गया कि नहीं हुआ एक लाख अस्सी हजार? हाँ सर एक लाख अस्सी हजार। अब ये जो एक लाख अस्सी हजार रुपए है, क्या ये करंट असेट है? सर यस, ये तो ट्रेड रिसीवेबल है, और ट्रेड रिसीवेबल तो क्या होते हैं? करंट असेट होते हैं। तो सीधा सीधा मैं इसको करंट असेट में लिख देता हूं आप लोगों के कहने पर, और यहां लिख देता हूं मैं एक लाख अस्सी हजार रुपए करंट असेट में ही आएगा ना। क्लियर हो गया? बहुत धीरे धीरे बहुत कंसेप्ट के साथ हम ये क्वेश्चन कर रहे हैं, तो आराम से तसल्ली से देखिएगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद दे रखा है बेटा ट्रेड पेबल। ट्रेड पेबल में दो चीजें हैं, सन्ड्री क्रेडिटर और बिल्स पेबल, दोनों ही ट्रेड पेबल्स है। और ट्रेड पेबल्स तो सर अपने को पता है कि करंट लायबिलिटी होती है। सर क्या होती है? करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी हो गई सर एक लाख तीस हजार, हुई या नहीं हुई बताइए? एक लाख तीस हजार फटाफट से, तो ये करंट लायबिलिटी में लिख लेते हैं अब एक लाख तीस हजार रुपए। गॉट इट ना? उसके बाद, उसके बाद आपको बता रखा है बेटा लॉन्ग टर्म बोरिंग्स। क्या बता रखा है? Long term borrowing. Sir long term borrowings तो एक साल के बाद वाली बोरिंग्स, मतलब एक साल से ज्यादा के लिए ले रखा है ये उधार पैसा। करंट लायबिलिटी तो नहीं है ना यार, जब करंट लायबिलिटी नहीं है तो करंट लायबिलिटी में नहीं आएगी, करंट असेट तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये अपने रिलेशन की बात नहीं है, हटा दो इसे, ये अपनी यारी दोस्ती में नहीं आ रहा भाई, बुलाया नहीं गया इसको शादी में, हटाओ। Short term borrowings, yes sir, short term borrowing, short term borrowings तो सर ये अपने काम की चीज लग रही है। करंट लायबिलिटी होती है सर शॉर्ट टर्म बोरिंग्स, एक साल से कम के लिए आपने किसी से पैसा उधार लिया, कर्जा लिया, एक साल से कम के लिए, उसे बोलते हैं शॉर्ट टर्म बोरिंग्स। और ये आपकी करंट लायबिलिटी होती है। क्या होती है? करंट लायबिलिटी। कितनी है? पचास हजार। कितनी है? पचास हजार। तो करंट लायबिलिटी में लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? सर लिखेंगे पचास हजार रुपए। ये लो, बोलो और बताओ, क्लियर? इसके बाद अगला दे रखा है बेटा शॉर्ट टर्म प्रोविजन। क्या दे रखा है? Short term provision, provision for tax दे रखा है ब्रैकेट में, नहीं भी देता कोई दिक्कत नहीं थी। शॉर्ट टर्म प्रोविजन है, एक साल से कम के लिए प्रोविजन बनाया, एक साल से कम के लिए प्रोविजन बनाया, एक साल से कम के लिए प्रोविजन बनाया तो करंट लायबिलिटी, करंट लायबिलिटी तो करंट लायबिलिटी में ही जाएगा। और अमाउंट कितना था? बीस हजार रुपए। चलिए जी, ये ली, ये लीजिए फटाफट से, ये भी लो बीस हजार रुपए। ओके, उसके बाद next, next and the last one, cash and bank balance. Sir अपने को पता है करंट असेट, अपने को मत बताओ, करंट असेट तीस हजार रुपए, कैश एंड बैंक तीस हजार करंट असेट। बोलो यहां तक किसी को कोई परेशानी हो तो बताइए। ये हमने सब कुछ लिख लिया है, अब इसको फटाफट से आप लोग प्लस कर लीजिए तो कितना आ जाएगा करंट असेट? चालीस हजार प्लस दो लाख तीस हजार plus one lakh eighty thousand plus thirty thousand, it will come four lakh eighty thousand. ये लो बेटा, ये आपकी करंट असेट की वैल्यू पता चल गई। Current liability one lakh thirty thousand plus fifty thousand plus twenty thousand, it will come two lakh.
Two lakh whole and sole. ये करंट लायबिलिटी की वैल्यू पता चल गई। अब क्या है, अब तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बचा सर। सर current ratio हमें निकालना था, current ratio हमें निकालना था, करंट असेट हमें पता चल गई चार लाख अस्सी हजार रुपये और करंट लायबिलिटी भी हमें पता चल गई दो लाख रुपए। सर इसको अगर हम डिवाइड कर लें तो ये आ जाएगा sir two point four ratio one, two point four ratio one. This is your answer, this is your answer. Clear? अब ये है क्या बेटा, कमेंट करते हैं। मुझे एक बात बताइए, कंपनी कैसी है? फटाफट से कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिख करके बता दीजिए कंपनी कैसी है। कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में बताइए, क्या कंपनी अच्छी है, क्या कंपनी को अभी और काम करने की आवश्यकता है, क्या कंपनी पे कर सकती है या नहीं कर सकती? फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख करके बता दीजिए। चलिए जी, जिन लोगों ने लिख दिया है बहुत बहुत शुक्रिया, और आप लोग सीखने के लिए जागरूक हैं, आप लोग अपनी पढ़ाई के लेके कंसर्न हैं, और यही चीज आपको बहुत आगे ले जाने वाली है दोस्त। चलिए जी, तो current ratio जो आपने निकाला वो निकाला 2.4 ratio 1। इसका मतलब तो ये हुआ ना दोस्त, ये आपकी करंट असेट का पार्ट है और ये आपकी करंट लायबिलिटीज का पार्ट है। तो करंट लायबिलिटी अगर एक रुपए है तो करंट असेट हमारे पास 2.4 रुपीस है। तो अगर हम करंट लायबिलिटी की पेमेंट एक रुपए कर भी दें, देन हमारे पास 1.4 रुपीस फिर भी करंट असेट में बच जाएंगे, जिससे हम सर्वाइव कर पा कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम में। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? कंपनी बहुत अच्छी है, कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? चलिए जी नेक्स्ट।